क्या आपने कभी सोचा है कि रात में ओड़कर निकलने वाले डरावने से दिखने वाले चमगादर यानि पैट्स के बारे में आपको कितना पता है हम उनको डरावना और बदसूरत ही समझ दे थे और अब उनको मॉडरन टाइम्स की सबसे खतरनाक बिमारी कोरोना वाइरस यानि कोविड-19 का भी सोर्स माना जा रहा है पर असल में वो हमारी जिन्दगी में बहुत जरूरी रोल अदा करते हैं जिसका हमको अंदाजा भी नहीं वो हमारे फ्रूट्स को पॉलिनेट करते हैं खतरना कीटों को खाते हैं और लेब में भी बहुत सारी मेडिकल मार्वल्स को इंस्पायर कर रही है दोस्तों आपको बताते हैं बैट्स के बारे में ही कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स क्या आपको पता है कि बैट्स की दुनिया भर में लगपग 1400 से भी ज़्यादा परजातिया पाई जाती है दोस्तो बैट्स दुनिया में लगपग सब ही जगे पाई जाती है केवल कुछ extremely hot desserts और बहुत ही ज़्यादा cold polar regions को छोड़ कर बैट्स काफी size में पाई जाती है सबसे छोटी बैट hog nose बैट या bumble wee बैट है जिसका weight एक coin से भी कम होता है जो कि इनको सबसे छोटी mammals बनाती है और वहीं बड़े size में flying foxes जिनके wings 6 feet से भी ज़्यादा बड़े होते है सभी बैट्स हाइबरनेशन में नहीं जाती है दोस्तों जैसा हम सब को पता है बैट्स और बैट्स को उनके हाइबरनेशन के लिए जाना जाता है पर असल में सभी बैट्स हाइबरनेशन में नहीं जाती है कुछ बैट्स जैसे कि spotted bats जब सर्दिया आती हैं तो खाने की खोज में गरम इलागों की तरफ चली जाती हैं बैट्स के कुछ नेचरल प्रेडेटर्स भी होते हैं बट बिमारें उनसे भी ज़्यादा खतरनाक होती हैं उल्लू, बाज और साम बैट्स को खाते हैं पर इन सबसे ज़्यादा नुकसान वाइट नोज सिंड्रम से होता है जिससे लाखो बैट्स मरते हैं इस बिमारी से बैट्स के मुँ और पंको पर सफेद फंफून यानि फंगस लग जाती है जो की सबसे ज़्यादा हाइबरनेशन की पोजिसन में अफेक्ट करती है वाइट नोज सिंड्रम से पैसर्ट लाग से ज़्यादा बैट्स की दैठ हो चुकी है साइंटिस्ट इस बिमारी के बारे में चानने के लिए रिसर्च कर रहे हैं अगर आपको कभी अंडरक्राउंट जाना हो जहां पैट्स ने अपनी करलोनी बनाई हो तो वहाँ अपनी कपडों, जूतों और समान को साफ करकर ही जाएं बिना पैट्स के आपको एवकाडोस, केला और आमों को गुडबाय कहना पड़ेगा तीन सो से ज्यादा फल देने वाले पैट्स की पॉलीनेशन पर डिपेंट करते हैं बैट्स अंजीर, नट्स और ककाव जो चोकलेट का मेन इंडिरिडेंट है एटीसी के बीजों को फैलाने में हेल्प करती हैं बैट्स के बिना रामपास और सैगुआरो केक्टस पैदा ही नहीं हो पाते रात में उटने वाले कीट पतंगों को बैट्स से बहुत डर रहता है बैट्स रोजाना अपने वजन के बरापर हजारों कीट पतंगों को खाते हैं बैट्स रात के बहुत सारे कीट पतंगों को खाती हैं जो काइटिन से बने होते हैं जिससे बैट्स की पूप भी चमकने लगती है और इन कीट पतंगों को खाने से बैट्स किसानों के पेड़ पौदों को पैट्स से लड़ने में हेल्प करते हैं बैट्स ही उड़ने वाले only mammal होते हैं दोस्तों आपने उड़ने वाली गिलहरी के बारे में सुना होगा बट असलियत में वो उड़ती नहीं है बलकि glide ही करती हैं वो भी थोड़ी दूर तक ही बैट्स असलियत में उड़ती हैं बैट्स के पंक एक modified hand के जैसे दिखते हैं imagine कीजिए आपके fingers की बीच की skin बढ़ जाए जो की एक जिल्ली जैसी बन जाए छोटे पर बहुत तेज प्रानी दोस्तों बैट कितनी तेज होगी यह उसकी प्रजाती पर depend करता है एक research के according कुछ bats 100 mile या 160 km per hour की speed से उड़ सकती है 41 साल तक जीने वाली बैट कहा जाता है कि जीव जितना छोटा होता है उसका life span भी उतना ही छोटा होता है पर bats लंबी उम्र के शुरूर को तोड़ते हैं जंगली bats का life span लगबग 20 साल का होता है पर scientists ने bats के 6 species को 30 साल से भी ज्यादा टाइम तक जीने क्या भी confirm किया है 2006 में Siberia के एक छोटी सी बैट का 41 साल का life span अब तक का सबसे लंबा life span record है bats की medical and research में help लगबग 80 दवाईं bats पर depend पेडो से आती है bats अंदी नहीं होती हैं जैसा लोग मानते हैं बलकि वो उड़ते टाइम अपने आगे sound signal छोड़ती है उनके रास्ते में आने वाला कोई भी object उन sound waves को वापिस reflect कर देता है जिससे bats को उनका पता चल जाता है और वो अपना रास्ता बदल कर टकराने से बच जाती है bats के echo location के बारे में research करके blind लोगों के लिए navigation का सामान बनाने में पहुत help में लिए है bats की research ने ही काफी vaccine में help की है bats का भी belly button होता है केवल इंसानों को ही belly button नहीं होता है बलकि कुछ mammals को छोड़कर मा के umbilical code की वज़ए से लगवक सभी को navel होता है दोस्तों आपको bats के बारे में यह जानकर पसंद आई होगी पिलीज इस वीडियो को comment एंड हमारी चैनल को जरूर subscribe कर दे thanks for watching